कब्ज की समस्या को एक ही दिन में एकदम जड़ से ठीक करने का घरेलू उपाय आपके साथ शेयर कर रही हूँ दोस्तों। अगर किसी को हमेशा ही कब्ज की शिकायत रहती है या फिर जैसे सर्दियों के मौसम में कब्ज की समस्या जो है बहुत ज़्यादा अधिक सभी को होती है दोस्तों, क्योंकि पानी वगैरह पीने में कम आता है और कब्ज उसके कारण आपको बहुत ज़्यादा परेशान कर रही है। तो आप क्या करेंगे, एक बार ये नुस्खा आजमा कर देखना। इसमें मैं आपके साथ ऐसा नुस्खा शेयर कर रही हूँ जो आपको बेहद फ़ायदा देगा और दूसरे दिन से ही, जैसे आज आपने ये नुस्खा आजमाया ना, सुबह जब उठेंगे आप तो आपका पेट बहुत अच्छे से साफ होगा। जिनको भी कब्ज की शिकायत रहती है ना दोस्तों, उनको दिन भर अनईजी सा महसूस होता है, पेट भरा भरा रहता है, सर में गैस चढ़ जाती है, कमर बहुत ज़्यादा दुखती है। तो इन सभी समस्याओं से आप देखेंगे आप ऐसे छुटकारा पा लेंगे जैसे कभी आपको थी नहीं। और अभी सर्दियों का मौसम है ना, तो ये नुस्खा आपको और भी बहुत ज़्यादा फायदे देगा कब्ज की समस्या को हमेशा के लिए ठीक करने के साथ साथ। दोस्तों इस नुस्खे के लिए हमें जो सामग्री लेनी है ना, वो यहाँ पे आप देख रहे हैं। एक तो हम गुड़ लेंगे दोस्तों। गुड़ जो है ना ऐसी चीज़ है जो आपकी कब्ज की समस्या में तो आपको फ़ायदा करेगी ही करेगी, साथ के साथ ये आपकी खून की कमी को भी पूरा करता है। अगर आप सर्दियों के मौसम में कुछ दिन इसे अपना लेते हैं ना, तो आपके शरीर की कमजोरी और खून की कमी जो है वो भी दूर हो जाती है। तो यहाँ पे आपको एक दिन के लिए नुस्खा बनाना बता रही हूँ। तो उसके लिए हमने यहाँ पे क्या किया, दो चम्मच के जितना गुड़ लिया है, बहुत ज़्यादा गुड़ नहीं लेना है, अंदाजे से आप दस ग्राम के जितना जो है गुड़ ले लेना यहाँ पे, और दो चम्मच भर जानी चाहिए इस तरीके से जब आप बारीक करेंगे तो उसे। इसके साथ में आपको आगे जो चीज़ लेनी है वो है हमारे पास यहाँ पे मुलेठी दोस्तों। मुलेठी ऐसी चीज़ है सर्दियों में आपको लेनी चाहिए। इससे यहाँ पे तो हम इसे कब्ज के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, आपकी कब्ज भी इससे ठीक होगी और साथ के साथ आपको पूरी सर्दियों में जो है ना सर्दी जुकाम खांसी की भी समस्या नहीं होने वाली है। और साथ के साथ आपका पेट अच्छे से साफ होगा, जिनका पेट भरा भरा रहता है उसमें आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा, भूख अच्छे से लगेगी और आपके शरीर में जो है ना आपको खुद जो है इसके फ़ायदे दिखने लगेंगे, क्योंकि पेट जिनका साफ नहीं होता है ना उनको बड़ा अजीब सा महसूस होता है। पेट साफ होने के बाद में अपने आप ही आपको जो है बहुत अच्छा लगेगा। और इसके साथ साथ जैसे मैंने बताया पूरी सर्दियों में सर्दी जुकाम खांसी से भी बचे रहेंगे। तो यहाँ पे हमने एक चम्मच भर के इसके अंदर डाल दिया है मुलेठी का पाउडर। ये ऐसा नुस्खा है दोस्तों, इसे आप सभी को दे सकते हो, लेडीज जेंट्स बुजुर्ग बड़े सभी ले सकते हैं इस नुस्खे को, और बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करने वाला ये नुस्खा है। तो अब इसको बनाना किस तरीके से है, जब भी आप इसे बनाएंगे तो तुरंत ही बनाकर लेना, इसे पहले से बनाकर आपको बिल्कुल भी नहीं रखना है। जब भी आप बनाएंगे तभी।
आपको ये ले लेना है, रखना नहीं है बहुत देर के लिए, बस पाँच मिनट के लिए आपको ये रखना होगा। अब हमने यहाँ पे लिया है एक गिलास पानी। पानी को थोड़ा सा गर्म कर लेना, अच्छा गर्म कर लेना कि पाँच मिनट में ये एकदम ठंडा ना हो, हल्का सा गुनगुना सा बच जाए, इतना गर्म करके लेना। उसके बाद में जितना भी ये हमने अभी कलेक्ट किया था सामान, ये सारा इसके अंदर डाल देना है। डालने के बाद में इसको तीन चार मिनट के लिए अच्छे से भीगने देना, छोड़ देना। और ये पानी गर्म है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। ठंडे पानी में आप इसे नहीं ले सकते और बाद में इसे आपको उबालने की भी ज़रूरत नहीं है। बस पाँच मिनट आप इसे गर्म पानी में डालकर छोड़ देना। जब ये हल्का सा गुनगुना सा बच जाए उस टाइम आपको ये अच्छे से मिला लेना है, जिससे कि जो हमने इसके अंदर, इसके अंदर गुड़ डाला है और मुलेठी डाली है, ये बस अच्छे से मिक्स हो जाए और फिर बस ये नुस्खा जो है आपका लेने के लिए तैयार हो जाएगा। इसको मिलाना ज़रूरी है, बस इतना आप ये चीज़ ध्यान रखें कि ये अच्छे से मिल जाना चाहिए, गुड़ जो है ये अच्छे से मेल्ट हो जाना चाहिए। उसके बाद मैं आपको इसका लेने का समय बता देती हूँ दोस्तों, आप इसे किस समय लेंगे। आपको लेना है ये रात को, जब आपका खाना हो जाएगा ना, शाम का खाना, उसके एक दो घंटे के बाद में और सोने के एक आध घंटे के पहले, इस तरीके से आपको रोजाना ये रात में लेना होगा। और इसके साथ आगे आपको एक नुस्खा और बताऊंगी, अगर किसी को ये नहीं लेना है तो वो नुस्खा आप कभी कभार आजमा सकते हो, तो उससे भी तुरंत ही पेट जो है आपका साफ हो जाता है। तो यहाँ पे हमने इसको बनाकर कर लिया तैयार। अब इसके साथ में आपको क्या करना है, जिनको पुरानी कब्ज की समस्या है वो इसे सर्दियों में कुछ दिन लगातार लेंगे। अगर किसी को ऐसे लगता है कि हमें समस्या नहीं है, कभी कभार होती है, तो आप कभी कभी इसको एक दो दिन ले सकते हो। जिनको पुरानी समस्या है वो कुछ दिन इसे लगातार लेना, तो हमेशा के लिए आपकी जो समस्या है वो ठीक हो जाती है। और फिर भी आपको कभी लगता है तो आप इस तरीके से बनाकर ले सकते हो और तुरंत ही अपनी कब्ज की समस्या से राहत पा सकते हो। जिनको भी कब्ज की शिकायत रहती है ना, उनको एक चीज़ का ध्यान रखना है दोस्तों, पानी अधिक से अधिक पीना है। जैसे अभी सर्दियों का मौसम है तो ठंडा पानी पीने में नहीं आता है, तो आप कोई भी थर्मोस वगैरह पानी का भर के रख लें और थोड़ा सा गुनगुना गुनगुना पानी पिए तो आपको पीने में भी अच्छा लगेगा और आपको इस तरह की समस्याएं भी नहीं आएगी। और पानी हमें ज़रूर पीना चाहिए, बॉडी के लिए अच्छा होता है, चाहे मौसम गर्मी का हो चाहे सर्दी का। गर्मी में थोड़ा सा ज़्यादा पी लें तो ठंडी में आपको जितना आपके शरीर को पानी चाहिए उतना पीना चाहिए। कम से कम आठ दस गिलास तो पानी आपको दिन भर में पीना ही चाहिए, तो हल्का सा गुनगुना करके आप पी सकते हो। तो ये नुस्खा आपका जो मैंने अभी बनाया था ये एक दिन के लिए है, जैसे मैंने बताया ताज़ा बनाकर आपको ये तुरंत ही पाँच मिनट के अंदर ले लेना है। सुबह आप उठेंगे तो आपका पेट एकदम अच्छे से खुलकर साफ होगा। हो सकता है जिनको पुरानी समस्या है पहले दिन ये फ़ायदा ना करे क्योंकि शरीर में पानी की कमी होती है, दूसरे दिन आप अच्छे से पानी पीना और फिर देखना आप जब तीसरे दिन आपका पेट एकदम खुलकर साफ होगा दोस्तों। इसके साथ मैं आपको एक नुस्खा और बता रही हूँ, जिनको ये नहीं आजमाना है, कभी कभार जिनको समस्या होती है तो ये नुस्खा भी आजमा सकते हो। इसके लिए आपको क्या करना है, एक गिलास गुनगुना दूध लेना है।
और ख़ासकर जिनको कब्ज की शिकायत होती है ना, उनको जो है ना दिन भर में एक दो गिलास दूध, जैसे सुबह ले लिया, रात में ले लिया, दिन में खाने के साथ में आपको दही या छाछ ज़रूर लेनी चाहिए। सैलेड आपको भरपूर लेना चाहिए और थोड़ा सा आपको जो है वॉक भी करना चाहिए दोस्तों, शाम को खाना खाने के बाद में और सुबह आपको अगर टाइम लगता है, ज़्यादा नहीं तो आप आधे घंटे की वॉक, मॉर्निंग वॉक ज़रूर करें। और शाम को खाना खाने के बाद में थोड़ा सा दस पंद्रह मिनट आप ज़रूर घूम ले, टाइम निकाल कर, अच्छा रहता है शरीर के लिए। और जिनको कब्ज की शिकायत है उनकी देखेंगे आप बिना किसी चीज़ के ही दूर हो जाएगी अगर आप वॉक करना शुरू कर देते हैं तो आधे आधे घंटे की दोनों टाइम। तो अगला नुस्खा आपको मैं बता रही थी दोस्तों, उसके लिए आपको क्या करना है, एक गिलास दूध ले लेना। दूध को अच्छे से गर्म करके उबाल कर लेना है आपको, क्योंकि कच्चा दूध जो होता है ना वो कब्ज करता है और गर्म दूध जो होता है वो कब्ज को हटाता है दोस्तों। दूध के साथ में ये है हमारे पास कैस्टर ऑयल। अगर किसी को कैस्टर ऑयल से या कोई भी चीज़ से इसमें एलर्जी की शिकायत है या उनको सूट नहीं होता है तो प्लीज़ वो इस नुस्खे को बिल्कुल ना आजमाएं। और कैस्टर ऑयल का अगर नुस्खा आप आजमा रहे हैं तो पहले आप अपने डॉक्टर की राय ज़रूर ले लें। तो यहाँ पे क्या करना है, कैस्टर ऑयल वाले नुस्खे में आप एक गिलास दूध में दो चम्मच कैस्टर ऑयल डालकर अच्छे से मिला लें, गरम गरम दूध के अंदर हल्का सा गुनगुना हो पीने लायक तब, और फिर आप पी लें। तो आपका पेट सुबह खुलकर साफ होगा दोस्तों, बहुत अच्छे से साफ होता है। लेकिन ये क्या होता है, ये ऐसी चीज़ें होती हैं कि किसी को बात ही नहीं है, किसी को सूट नहीं होती है। तो मैं यहाँ पे आपको सजेस्ट करूँगी जब भी आप ये नुस्खा आजमाना चाहें तो आप अपने डॉक्टर की राय ज़रूर ले लें। ये था हमारा आज का नुस्खा कब्ज वाला, जो पहले मैंने बताया ना, ये नुस्खा आप बिल्कुल बिंदास आजमा सकते हो, आपको पूरा पूरा फायदा भी देगा और उसके कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होते हैं दोस्तों। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट करके बताना नुस्खा आपको कैसा लगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।